प्रेस्ट लोड जह मसीगी पास्टर जी जीवित परमिश्रका में धन्यवाद करती है कि उसने इतनी अत्वूत कवाही से मुझे नवाजा है जह मैंने से मैं कॉर्ट केस में फुसी हुई थी और बहुत परिशांती बहुत अप्रेशन था और सुसाइट के अटेक होते थे पहले आपने एक विडियो में नो बजे जब आपकी प्रात्ना लाइव आती थी तो उसमें आपने पवित्रा आत्म के जरे से मेरे भाविश्यमानी करी थी कि नीलम बहन आप हर स्ट्रगल से और हर बंदन से आजाद होने के लिए जाए परमिश्र आपको आजाद कर रहा है आज बन्दन से आजाद होने के लिए परमिश्र आपको आजात कर रहा है और वो मैंने अपने लिए रिसीव किया और विश्वास कही कि यह मेरे जीवन में पूरा होगा और आज चार तारीक 411 2022 को यह भुश्वानी मेरे जीवन में पूरी हुई में कॉट कैसे पूरी तरह से आज़ाद हूं परमिश्व ने मुझे आज़ाद किया मुझे मेरे पास जॉब भी नहीं थी लेकिन जब मैंने 29 दस दोचार बाइस को अपना बीच बोया तो परमिश्व ने मुझे एक चॉप से नवाजा और जब मैंने बीच बोया उसके दो ते दिन तीन दिन बाद ही मुझे जॉब के लि और इस बड़ी गवाही के लिए मैं परमिश्व का लाखों लाखों बार धनेवाद करती हूँ और पास्टर जी मैं आपका भी लाखों बार धनेवाद करती हूँ जे भी परमिश्व के महिमा हो प्रभीयश मसी की जय हो हालेलूरिया जय मसी की पास्टर जी गुड इनिंग पास्टर जी, मैं अपनी छोटी सी गवाही आपको देना चाहती हूँ, मेरा बेटा कुछ समय बहुत बिमार चल रहा था और हम काफी परिशान थे उस समय, मैंने आपकी मिनिस्ट्री पे प्रेयर रिक्वेस्ट भेजी थी, उस समय आप खामरा चर्च में थे, आपने अपने वीडियो में बताया भी था कि आप उधर होंगे तो आप शायद बिजी होंगे, आप रिस्पॉंड नहीं कर पाएंगे, लेकिन क्यूंकि आपकी मिनिस्ट्री में ये ब्लेसिंग है कि सिर्फ रिक्वेस्ट भेजने से ही वो प्रात्ना सुन ली जाती है, तो मैंने उस मैंने मन में विश्वास कर लिया था कि प्रभू मेरे बेटे को चंगा करेगा और आपकी मिनिस्ट्री पे मैंने भेजा, और मेरा बेटा चंगा हो गया, पूरी तरीके से वो बिल्कुल ठीक है, तो मैं इस गवाही के लिए परमेश्वर का और आप और आपका बहुत बात प्रभू की थी, रिसंबर से पहले अदबुत काम होंगे और परमेश्वर के नाम से मैंने रिश्यू किया, मेरे हस्बेंड ने आट लाख पचास हजार की कार ले ली, ये हमारे लिए असंभव था लेकिन परमेश्वर के लिए सब संभव है, आमिन, हालेलुया, मेरी दूस जाय मसे गें, सुना आपने, परमेश्वर के अदबुत काम, इस 2022 में हर भाषवश्वानी पूरी हो रही है, मेरे अजीर दो जो परमेश्वर मुझे बताते हैं, चाब वो संकट के भाषवानी हो, चाब बलेसिंग हो, सारी पूरी हो रही है, और अब भी दो महने बाकी है, परमेश्वर ने जो कहा है, उसे पूरा आपके जीवन में करेंगे, यह बात याद रखना, और आपने भी जो मनत और जो बोला है, उसे पूरा करो, यकिन मानना, परमेश्वर आपको वो आशी देंगे, जो कभी खतम नहीं होगी, परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं, हर